नमस्कार, Prabhasakshi पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे उस दिन की जब Kashmiri Panditon की पीड़ा पर दिल्ली विधानसभा में लगे अट्टहास ने सबको चौंकाया। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, ताकि आप रोज ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। इन्द्रप्रस्थ अभिशप्त है शकुनी अट्टहासों के लिए। द्वापर में लाक्षाग्रह पर शकुनियों ने इसी इन्द्रप्रस्थ में अट्टहास किया था और अब कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार पर दिल्ली विधानसभा में वही गान्धार नरेश का अट्टहास सुनाई पड़ा है। दिल्ली में कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार पर बनी The Kashmir Files फिल्म को करमुक्त करने की मांग उठी तो मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने जवाब दिया कि फिल्म को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर डाल दो, बिल्कुल निःशुल्क हो जाएगी। इस हल्की फुल्की टिप्पणी से स्वयं उनके श्रीमुख पर शकुनी अट्टहास तो पसरा ही, साथ में पूरी कौरव सभा की बत्तीसी के भी दर्शन हो गए। फिल्म की कर मुक्ति की मांग इसलिए की गई थी कि अधिक से अधिक लोग कश्मीर में हिंदुओं के साथ हुए अत्याचारों को पर्दे पर देख सकें व अतीत से सबक सीख सकें। लेकिन संवैधानिक पद पर विराजमान केजरीवाल ने जिस संवेदनहीनता का परिचय दिया वो लंबे समय तक मानवता को शर्मसार करता रहेगा। निर्लज अट्टहासों के बीच समाचार आया कि अमेरिका स्थित अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार एवं धार्मिक स्वतंत्रता आयोग ने नब्बे के दशक में कश्मीरी हिंदुओं से हुए अत्याचारों व पलायन को नरसंहार की संज्ञा दी है। आयोग ने कश्मीर हिंसा पीड़ितों की जन सुनवाई की। बड़ी संख्या में पीड़ितों ने शपथ पत्र देकर अपने साथ हुई बर्बरता की व्यथा बयान करने के साथ ही आयोग के समक्ष अपने साक्ष्य और प्रमाण पेश किए। पीड़ितों ने आयोग के समक्ष कई मांगे रखी, जिसमें इस प्रकरण को नरसंहार का दर्जा देना भी शामिल था। आयोग ने इसे स्वीकार कर लिया है। इस घोषणा से देश के उस छद्म उदार व धर्मनिरपेक्ष शक्तियों की कलई खुल गई जो The Kashmir Files के रास्ते सामने आए सत्य को झुटलाने का प्रयास कर रहे हैं। इन शक्तियों में दिल्ली के ये माननीय भी शामिल हैं। चाहे अट्ठासों का इतिहास पुराना है, परंतु दुनिया के वामपंथियों ने इसका प्रयोग अपना विमर्श स्थापित करने व सच्चाई को हवा में उड़ाने की तकनीक के रूप में भी किया है। अमेरिका में यथार्थवादी कट्टरपंथियों के लिए एक व्यवहारिक संग्राहक वामपंथी विचारक साउल डी एलेंस्की ने अपनी पुस्तक रूल्स फॉर रेडिकल्स में विरोधी विमर्श नैरेटिव को ध्वस्त करने के लिए जिन तेरह नियमों का उल्लेख किया है, उसमें केजरीवाल मार का अट्टहास भी शामिल है। क्योंकि तर्कों का जवाब दिया जा सकता है, परंतु उपहास का नहीं। इसमें सामने वाला अपने आप को अपमानित महसूस करता है। उपहास सबसे बड़ा हथियार है जो सामने वाले को निशस्त्र कर देता है।
वामपंथी चाहे दास कैपिटल को सैद्धांतिक तौर पर अपना साहित्य बताते हैं, परंतु रूल्स फॉर रेडिकल्स पुस्तक वामपंथियों की हदीस मानी जाती है। वामपंथियों द्वारा अपने विरोधियों, विशेषकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसों के खिलाफ काफी लंबे समय से इसी शस्त्र का प्रयोग करते रहे हैं। आज भी सोशल मीडिया में कार्टून, मीम्स, टेक्स्ट मैसेज, कविताओं, चुटकुलों आदि के सहारे गंभीर विषय को हल्का कर उसे झुटलाने व अपने विचार थोपने का प्रयास होता है। फिल्म के बाद छदम उदारवादियों व धर्मनिरपेक्षतावादियों की लाख आलोचनाएं कश्मीरी हिंदुओं की पीड़ा झुटलाने में असफल रही, परंतु दिल्ली की निर्मम अट्टहास ने मानो ये कार्य क्षणों में कर दिया। अपनी पुस्तक विषैला वामपंथ में डॉक्टर राजीव मिश्रा कहते हैं कि बंगाल, त्रिपुरा में राजनीतिक पराजय के बाद पूरे वामपंथ को पराजित मान लेना बड़ी भूल है, क्योंकि ये रूप बदल बदल कर सामने आता है। वामपंथी अपने जन्म से ही जिहादियों की ढाल रहे हैं। वे इस्लाम के खिलाफ कुछ नहीं बोलते। कम्युनिस्ट कुटुंब अक्सर पंक्तियां गाते मिलता है कि सब ताज उछाले जाएंगे और तख्त गिराए जाएंगे। फिल्म The Kashmir Files में भी वाममार्गी फैज़ अहमद फैज़ की इस कविता को लिया गया है जो यूं है: हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन कि जिसका वादा है, जो लोह ए अज़ल में लिखा है, जब अर्ज़ खुदा के काबे से सब बुत उठवाए जाएंगे, हर अहल ए सफा मरदूद हरम मसनद पे बिठाए जाएंगे, सब ताज उछाले जाएंगे, सब तख्त गिराए जाएंगे। बस नाम रहेगा अल्लाह का, जो गायब भी है हाजिर भी, जो मंजर भी है नाजिर भी। ब्रिटिश सेना के पूर्व अधिकारी फैज ने विभाजन के समय पाकिस्तान चुना। वहां सेना से निकलकर वो पाकिस्तान टाइम्स के संपादक बने। वो पाकिस्तान की कम्युनिस्ट पार्टी के सबसे बड़े नामों में एक थे। उनकी पत्नी एलिस जॉर्ज एक अंग्रेज महिला थी जो ब्रिटेन की कम्युनिस्ट पार्टी की सदस्य थी। इतने समर्पित कम्युनिस्ट शायर की इस नज्म का अर्थ है कि अहले सफा यानी आसमानी किताब कुरान को मानने वाले मसनद पर बिठाए जाएंगे। बस नाम रहेगा अल्लाह का, यानी बाकी आस्थाएं मिटा दी जाएंगी। उनके लिए काबे के बुत हटाना ही इंकलाब है। अल्लाह का नाम ही सबसे बड़ी सत्ता है। कम्युनिस्ट पार्टी के जन्म से लेकर आज तक के इतिहास पर नजर दौड़ाई जाए तो सामने आएगा कि कट्टर इस्लाम जहां तलवार है तो वामपंथ उसकी ढाल। मुस्लिम लीग व भारतीय वाममार्गियों का याराना कौन भूल सकता है। कश्मीर में जिहादी संगठन इसी नज्म के अनुसार ही तो काम करते हैं।
मंदिरों में मूर्तियों को तोड़ते हैं, दूसरे धर्म के तख्त उछालते हैं, कुरान व अल्लाह को मानने वालों की ही तूती बोलती है। The Kashmir Files ने एक बार फिर कट्टर इस्लाम का चेहरा दुनिया के सामने ला दिया है। तो इन्हीं जाहिल शक्तियों की ढाल अगर दिल्ली की विधानसभा में अट्टहास करती है तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। रूप बदले हुए नव वामपंथी अपना काम ही कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।